जन जाती है समाज में प्रतिभा की कमी कभी कोई कमी नहीं रही है लेकिन दुर्भागे से पहले की सरकारों में आदिवासी समाज को अवसर देने के लिए जो जरूरी राजनिती की इच्छा शक्ती चाहिए ना कुछ नहीं था बहुत कम थी सरजन आदिवासी प्रंपरा का हिस्सा है मैं अभी आने से पहले सभी आदिवासी समाज की बेहनों के द्वारा जो निर्मान कारिय हुआ है वो देख करके मैं सच मुझ में पड़े मन को आनन्द होता था है इनकी उंगलियों में इनके पास क्या थाकत है सरजन आदिवासी प्रंपरा का हिस्सा है लेकिन आदिवासी सरजन को बाजार से नहीं जोड़ा गया आप कल्पने कर सकते हैं बास की खेती जैसी छोटी और सामान्य से चीज़ को कानूनों के मकड़ जाल में फसा कर रग़ा क्या हमारे जन जाती है भाईयों बेहनों के हैं यह हक नहीं था कि वो बास की खेती कर बास खेती करकर के बेच करके उसे पैसा कमा सके हमने वन कानूनों में बढ़लाव कर इस सोच को ही बदल दिया साथियों दसकों से जिस समाज को उसकी छोटी छोटी आवश्यक्ताओं की पूर्ति के लिए लंबा इंतजार करवाया गया उसकी अपेख्षा की गई उपेख्षा की गई अब उसको आत्म निर्भर बनाने के लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है लकड़ी और पत्थर की कलाकारी तो आदिवासी समाज सदियों से कर रहा है लेकिन अब उनके बनाए उत्पादों को नया मार्केट उपलब्द कराया जा रहा है ट्राइफेड पोर्टल के माध्यम से जनजातिय कलाकारों के उत्पाद देश और दुनिया के बाजारों में ऑनलाइन भी बिक रहे हैं जिस मोटे अनाज को कभी दोयम नजर से देखा जाता था वो भी आज भारत का ब्रांड बन रहा है साथियों वंधन योजना हो वनोपच को MSP के दायरे में लाना हो या बेहनों की संगटन सक्दी को नई उर्जा देना ये जन जातिये ख्षेत्रों में अभुद्पुर्व आउसर पैदा कर रहे हैं पहले की सरकारें सिर्फ आठ दस वन उपजों पर MSP दिया करती थी आज हमारी सरकार करीब करीब नब्बे नब्बे वन उपजों पर MSP दे रही है कहा नव दस और कहा नब्बे हमने पचीसों से अधिक वन दन विकास केंद्रों को 37,000 चादिक वन दन सेल फिल्फ ग्रूपों से जोड़ा गया है इनसे आज लगबग साड़े साथ लाग साथ ही जुड़े हैं उनको रोजगार और स्वर रोजगार मिल रहा है हमारी सरकार ने जंगल की जमीन को लेकर भी पूरी सम्वेजन जिल्ता के साथ कादम उठा है राज्यों में लगबग 20 लाग जमीन के पट्टे देकर हमने लाखों जन जातिय साथ्यों की बहुत बड़ी चिंता दूर की है लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए